अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, क्या हाल है आप लोगों का? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। चलें आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहले एक कढ़ाई ले लेनी है, उसमें घी को गर्म होने के लिए रख देना है। ये घी गर्म हो गया, अब मैं इसके अंदर बॉयल एग वो डाल दूँगी फ्राई करने के लिए। हार्ड फ्राई करेंगे हम एग को। ये फ्राई हो गए हैं, अब इन्हें निकाल लूँगी एक प्लेट में। इनको निकाल लेना आपने सबको। इसके बाद अब मैं इसमें Koftay ऐड करूँगी और उन्हें फ्राई करूँगी। अब जैसे कि मैं Koftay ऐड करना स्टार्ट कर दिए, इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। अब इन्हें भी निकाल लेंगे अलहदा प्लेट में। उसके बाद मैं आपको सारे मसाले चेक करवाऊँगी जो मैंने इसमें ऐड करने हैं। ये है चिली फ्लेक्स, सॉल्ट, हल्दी, लाल मिर्च। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें घी को गर्म कर लिया। अब इसके अंदर मैंने दालचीनी के दो टुकड़े डाल दिए हैं, एक फूल डाल दिया मैंने बादियान का, <laughs> मुझे इसका नाम नहीं आता। <laughs> ज़ीरा डाल देंगे और काली मिर्च डाल देंगे। अब इसके अंदर प्याज ऐड कर देंगे। इन्हें थोड़ा सा फ्राई करने के बाद प्याज ऐड कर देना है। प्याज को ग्राइंड किया हुआ है मैंने मैंने हाँ जी, प्याज का कलर अब चेंज हो गया। अब हम इसके अंदर टमाटो सॉस ऐड कर देंगे। इसका मैंने पेस्ट बना के रख लिया था टमाटर का, इन्हें भी ग्राइंड करके ऐड कर रही हूँ। आपने मेरी वीडियो को लाइक भी करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और मुझे बताना है आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है और मुझे इंस्टा पे भी फॉलो करना है। या मैं मसाले ऐड कर रही हूँ जो मैंने आपको दिखाए थे। इसके अंदर हम ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे। अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे थोड़ी देर पकने देंगे। अब ये पक के रेडी हो गया है मसाला। अब इसके अंदर Koftay ऐड कर देंगे जो फ्राई कर लिए हुए थे। अब Koftay को अच्छी तरह से हिलाएंगे और अंडे ऐड कर देंगे और इसे पकने के लिए रख देंगे। आपने मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में कि मैं और क्या-क्या रेसिपीज़ आपके लिए बनाऊं, फिर मैं बनाऊंगी, आपको पसंद भी ज़रूर आएंगी। मेरे घर में तो सबको ये Recipe बहुत पसंद आई। अब इसमें पानी ऐड करके इसे पका लिया मैंने अच्छी तरह से। ये बन के रेडी हो गया। अल्लाह हाफिज़।